Now children, turn the page, page number 68. Exercise, use this or that. Look at the arrow and the picture, write this or that in the space provided. See, ये जो पिक्चर है और यहाँ पे एरो बनी है, ये एरो को देखते हुए आपको दिस और डैट का यूज़ करना है। और ये जो गैप दिया है यहाँ पर, जो खाली जगह है उसमें आपको दिस और डैट एरो के हिसाब से लिखना है। See the first picture, house. ये जो हाउस है उसका एरो जो है वो कैसे है, नियर है, नियर टू अस, पास में है, इसलिए हम यहाँ पे गैप में दिस का यूज़ करेंगे, T H I S this. और ये जो एरोप्लेन है वो कैसा है, दूर है, तो दूर के लिए हम किसका यूज़ करते हैं, that, T H A T that. Explanation में मैंने आपको बताया है कि जो दिस वर्ड है वो हम किसके लिए रेफर करते हैं, जो चीज़ जो है थिंग या person very close to us या वेरी नियर टू अस। और दैट चीज़ जो है वर्ड, डैट वर्ड का यूज़ हम जो चीज़ें हमसे बहुत दूर है उसके लिए हम डैट का जो है यूज़ करते हैं, उसको रेफ़र करते हैं दूर वाली चीज़ को। और ये दोनों भी सिंगुलर नाउन के लिए यूज़ करते हैं, एक चीज़ के लिए। नाउ सी, ये जो फ्रॉग है वो कैसी है, पास में है, नियर है, तो इसलिए हम किसका यूज़ करेंगे, दिस का। और ये जो बॉल है, ये देखो एरो कितना लंबा बनाया हुआ है, दूर है, तो इसलिए हम इसका यहाँ पर डैट वर्ड का यूज़ करेंगे। फिर ये जो कार है इसका एरो भी क्या है, नियर है, तो हम दिस का यूज़ करेंगे। एक और चीज़ आपने नोटिस करी होगी कि ये जो दिस और दैट वाले सेंटेंस है उसमें वर्ब इज़ का यूज़ किया है। प्रेजेंट टेंस की वर्ब है टू बी के फॉर्म में। जब कोई सिंगल ऑब्जेक्ट होता है या सिंगल सब्जेक्ट है तो उसके लिए हम इज़ वर्ब यूज़ करते हैं, आई एस ई सिंगल, एक चीज़ के लिए। तो यहाँ पे दिस वर्ड जो है वो सिंगुलर के लिए यूज़ होता है, इसलिए वर्ब भी टू बी की इज़ यूज़ है। और डैट के लिए भी सेम वर्ब का यूज़ होगा क्योंकि that is also a singular, हम दैट भी सिंगुलर जो है ऑब्जेक्ट के लिए यूज़ करते हैं, इसलिए यहाँ पे टू बी का वर्ब इज़ लिखा है। अब नेक्स्ट एक्सरसाइज जो है हम नेक्स्ट वीडियो में करेंगे।